कानपुर दंगे में सपा कनेक्शन सामने आने के बाद खलबली मच गई है इसलिए मामले पर समाजवादी पार्टी ने अपने पदा अधिकारी एवं महानगर सचीफ निजाम कुरेशी को निकाल कर किनारा कर लिया है वहीं भाजपा ने इसे मुद्दा बना दिया है भाजपा पूरी ताकत से हमला बोलते हुए सपा को घेरने में जुटते है भाजपा महानगर अधिच ने सपा पार्टी को दंगा पार्टी करार किया है सपा ने कुरेशी को पार्टी से निसकासित कर दिया है आपको बता दे क पुलिस की ओर से दंगे के बाद F.I.R दर्च की गई इस लिश्ट में सपा के महानगर सचीफ निजाम कुरेसी का नाम भी दंगईों में सामी है इसके बाद सपा ने उन्हें पार्टी से बर्खास कर दिया है कहा जा रहा है कि निजाम कुरेसी का सपा के तीन विधायकों के साथ उटना बैठना है तो वही निजाम के समाजवादी पार्टी के अन्यपदाधिकारियों से अच्छे संबंध भी है इस हिंसा में अब तक हुई F.I.R में पुलिस ने उस पर भी केस दर्च किया है इस मामले पर सपा नगर अध्यच्छ डॉक्टर इम्रान ने कहा कि दंगईों से सपा का कोई नाता नहीं है कुरेसी को पार्टी से बरखास्त कर दिया गया है अकरपूर से भाजपा सांसर दिवेंदर सिंग होले ने सपा को दंगा पार्टी करार करते हुए दंगयों का समर्थक बता डाला बूरी रिपोर्ट आई पियन